ऐसे करा उनके साथ इतना मजबूर कर दिया था कि उसने सुबह सुबह उठ के तेज़ाब पी लिया।
उन्होंने केस उन्होंने सारे ब्लेम झूठे लगाए हैं कि ये मेरे साथ ज़बरदस्ती करता है, मेरे साथ सही से नहीं रहता, लेकिन वो खुद ही खुशी-खुशी रह रही थी, बिल्कुल परिवार की तरह रह रही थी। अभी मेरी शादी को एक हफ्ता भी नहीं हुआ, उन्होंने इतना मजबूर कर दिया कि उनको बस सब कुछ छोड़ के जाना पड़ा। हाँ जी, जेल भी उसी ने करवाया था झूठा केस में।
कहती कि मेरे को पाँच लाख रुपया दे दे, नहीं तो मैं तेरे भाई को बदनाम कर दूंगी, उसके ऊपर रेप का केस लगा दूंगी। हमने।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Jhalko Delhi और Delhi के बलजीत नगर से एक बहुत ही दिल दहला देने वाली खबर सामने आ रही है। मैं आपको बता दूं कि 7 दिसंबर को करीब साढ़े सात बजे प्रेमा सिंह नामक व्यक्ति ने जो है तेजाब पीकर अपनी जान ले ली, लेकिन उसके पीछे की क्या वजह रही होगी ये आप भी जानना चाहेंगे और हम भी आपको बताना चाहेंगे कि आखिरकार किस वजह से उन्होंने इतना ठोस कदम उठाया और अपने परिवार तक को अलविदा कह दिया। बताया जा रहा है कि वो पाँच साल से एक महिला के साथ रिलेशनशिप में रह रहे थे, लिव इन रिलेशनशिप में, और उसी औरत ने जो है उन्हें ये सब करने से मजबूर किया। क्या कुछ उसने किया, क्या किस तरीके से प्रताड़ित किया, सब हम आपको बताएंगे। उनके परिवार वालों से मिल लेते और उनसे बात करते कि आखिरकार ऐसा कदम उन्होंने क्यों उठाया, वो आखिरकार क्यों इतना डिप्रेशन में चले गए थे।
बात ऐसी थी, उस लेडी ने बहुत ज़्यादा उन्हें, अंजू मिश्रा है लेडीज़ का नाम, उसने बहुत ज़्यादा उसे डिप्रेशन में थी, डिप्रेशन दे रखा था, टेंशनें दे रखी थी, एक एक चीज़ उसकी मानी थी, पर उसको कभी भी ये अकेला नहीं छोड़ा था, कभी भी अकेला नहीं छोड़ता।
लेडी का नाम
और उसने ऐसे करा उनके साथ इतना मजबूर कर दिया था कि उसने सुबह सुबह उठ के तेज़ाब पी लिया।
क्या मजबूरियां थी?
मजबूरियाँ यही थी कि क्या कहते हैं उसे, क्या ही बोल बोले हम उनके बारे में, अब कोई बात करने का वो तो फ़ायदा तो है नहीं अब। पर है कि एक बात मैं कहूँगा कि इसका हमने इतना करा इतना करा, पर ये भरोसा इस पे इतना किया, पर इसने हमारे साथ कुछ नहीं करा। हाँ जी।
तो और भी जो है परिवार वालों से और बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
गुरजीत कौर।
अच्छा, मामला ये था कि आप वो जो महिला है अंजू, उन्होंने केस वगैरह कुछ करा था, क्या पूरा मामला था?
उन्होंने केस उन्होंने सारे ब्लेम झूठे लगाए हैं कि ये मेरे साथ ज़बरदस्ती करता है, मेरे साथ सही से नहीं रहता, लेकिन वो खुद ही खुशी-खुशी रह रही थी, बिल्कुल परिवार की तरह रह रही थी। यहीं पे खाती थी, यहीं पे कपड़े धोती थी अपने, सब कुछ परिवार की तरह रह रही थी। लेकिन उसने इतना मजबूर कर दिया कि उनको ये कदम उठाना पड़ा। अभी मेरी शादी को एक हफ्ता भी नहीं हुआ, उन्होंने इतना मजबूर कर दिया कि उनको बस सब कुछ छोड़ के जाना पड़ा।
हम्म।
बहुत परेशान, डिप्रेशन तक पहुंच गया उनकी वजह से।
जी। अच्छा, मामला ये था कि उन्होंने जो है रेप का केस लगाया था आपके पिता पर।
हाँ जी, लगाया था, लेकिन ये झूठा केस है, बिल्कुल झूठा केस है, क्योंकि वो अपनी रजामंदी से साथ में रह रही थी।
झूठा केस है,
वो जो हम फोटोज भी है हमारे पास, हमारे पास सारी मेमोरीज है कि वो अपनी खुशी खुशी रह रही थी साथ में।
जी जी, तो आपके पिता को जेल भी हो गई थी?
हाँ जी, जेल भी उसी ने करवाया था, झूठा केस में करवाया था उन्होंने।
तो वो बेल पर क्यों आए थे?
मेरी शादी की वजह से उन्हें बेल पर लाया गया था।
फिर जब वो शादी के लिए बेल पर आए थे तब कुछ कहा सुनी हुई थी उस औरत के साथ?
नहीं, कोई कहा सुनी नहीं हुई।
तब नहीं हुई थी? अच्छा, आप उनकी भाभी हैं?
जी।
आप क्या कुछ जानती हैं?
मैं तो यही जानती हूँ कि ये पाँच साल से इकट्ठे रह रहे थे दोनों, यहीं पे रहती थी, खाती पीती थी, बच्चे भी उसके यहीं पल रहे थे, पूरा खर्चा उठा रखा था। अब इसके पास पैसे खत्म हो गए थे, तो इनमें पैसों में झगड़ा हुआ था। कह रही मेरे को पैसे दे, उसने बोला मेरे पास अब खत्म हो गए, मैंने लड़की की शादी करनी, मेरे पास पैसे नहीं है। इसलिए उस लड़की ने, औरत ने इसको इतना मजबूर करा, बोल रही थी कि अपने मकान के पेपर मेरे नाम पे कर दे। जब इसने मना कर दिया फिर मेरे घर पे गई, इसके प्रेम सिंह के बड़े भाई के पास, कहती कि मेरे को पाँच लाख रुपया दे दे, नहीं तो मैं तेरे भाई को बदनाम कर दूंगी, उसके ऊपर रेप का केस लगा दूंगी। हमने बोला कि ऐसे ही बोल रही है। हमने बोला पाँच लाख रुपए हमारे पास नहीं है, हम अब मेरे बच्चे की भी शादी थी, इसकी लड़की की भी शादी थी, हमने दो दो शादियां करनी, हमारे पास पैसे नहीं है। तब उसने उसके ऊपर रेप का केस लगा दिया। तो इतना उसको अभी भी तंग कर रही थी, कभी बोल रही मैं तेरे लड़के का रिश्ता तड़वा दूंगी, कभी हमें धमकी देती कि तुम्हारे लड़के वालों के ससुराल वालों के पास जाके मैं उनको सबको सच्चाई बता दूंगी। तो इसी बात से ये प्रेम सिंह डिप्रेशन में चले गए और तेज़ाब पिया। इन्होंने मजबूरी में बहुत ज़्यादा मजबूर हो गए थे, तंग कर रखा था उस औरत ने, इतना ज़्यादा तंग कर रखा कि उसको अंत में ये कदम उठाना पड़ा, अपना परिवार अपने बच्चे सब कुछ छोड़ के जाना पड़ा।
तो आप जिस तरीके से देख रहे हैं कि ये जो वारदात हुई है वो 7 दिसंबर की है। सुबह साढ़े सात बजे जो है उन्होंने तेज़ाब पी लिया था। बहुत मजबूर थे वो, वो क्योंकि जो अंजू मिश्रा है, बताया जा रहा है जिसके साथ वो लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे करीब 5 साल से, उन्होंने जो है पैसे की डिमांड करी थी और उन पे बताया जा रहा है कि परिवार वालों के द्वारा बता रहे हैं कि उन्होंने झूठे आरोप भी लगाए थे रेप के, रेप के भी लगाए थे और धमकियां भी लगातार वो दे रही थी कि अगर तुम पैसे नहीं दोगे तो मैं तुम्हारी बेटी की शादी तुड़वा दूंगी, और भी अलग-अलग आरोप वो लगा रही थी। अच्छा, जब वो, वो जेल से आए थे शादी करवाने के लिए, तब उन्होंने कुछ हिंट वगैरह दिया था कि मेरे साथ उनका मानसिक तनाव कितना है या वो ऐसा कुछ कदम उठा सकते हैं?
नहीं बेटा, हमें कुछ नहीं, हमारे घर में शादी थी तब उन्होंने हमें कुछ भी महसूस नहीं होने दिया कि वो ऐसा भी कुछ कर सकते हैं। अंदर अंदर घुटते रहे। जैसे ही शादी हुई तब वो वहां जाके जब उन्होंने तेजाब पिया तब मैं उनके पास गई थी। मैंने बोला तू तेजाब क्यों पिया, ऐसा कदम क्यों उठाया, हम तेरे साथ थे ना, तेरा साथ देते, सब कुछ तेरे लिए कर देते, हम पैसा भी तेरे पीछे लगा देते, मतलब तूने ये कदम क्यों उठाया। मगर उसने यही बोला कि मैं इतना मजबूर हो गया हूँ ना, मैं किसी को बता नहीं सकता, मेरी लड़की का घर नहीं टूटना चाहिए, चाहे मेरे को दुनिया छोड़ के जानी पड़े। हाँ कि इसने मेरे को ये धमकी दे रखी कि मैं तेरी लड़की के ससुराल में जाके सर कुछ बताऊंगी, मैं बोलूंगी कि मेरे साथ रेप कराई, लड़की गलत है तुम्हारी, वो कुछ है, तो ऐसी धमकियां देती थी उसको। इसी वजह से वो मजबूर होकर दुनिया से चला गया।
तो जब उन्होंने तेज़ाब पिया था तब वहाँ पे तेज़ाब कैसे आया? वो खुद खरीद के लाए थे?
ये नहीं बेटा हमें पता, हम तो सो रहे थे घर।
ये तेजाब उन्होंने तेजाब अनंतपुर थाना से खुद बयान में लिखवाया कि मैं खुद एक हफ्ते पहले लेके आया था तेजाब अनंतपुर चार नंबर गली से, खुद लेके आए थे। हाँ जी।
अच्छा, तो मतलब उन्होंने पहले से ही सोच रखा था कि बेटी की शादी के बाद ऐसा वो कदम उठाने वाले हैं।
सोचने की मैम ऐसी कुछ कह नहीं सकते हम, क्योंकि उन्होंने तेजाब तेजाब
उन्होंने सोच नहीं रखा था, वो शादी करवाने के लिए आए थे तो इसने धमकी दी थी कि तू अब दोबारा थाने में जा सकता है और अगर मेरे को या तो पाँच लाख दे दे या दोबारा तेरे को थाने में जाना पड़ेगा, तो उनको ये कदम उठाना पड़ा।
तो जब वो जेल से आए थे तब उन्होंने अंजू से मुलाकात की थी?
मुलाकात नहीं की थी, मतलब बात हुई थी थोड़ी बहुत, तो उसने कहा था कि मेरे को या तो पैसे दे दो या फिर दोबारा उनको थाने जाना पड़ेगा।
उनसे सीधा बात नहीं करती,
उनको सिर्फ थोड़े दिन के लिए ही लाया गया था, वो किसी के थ्रू बात करती थी। हाँ जी।
बीच में दूसरे बंदों को भेजती थी कि मेरे साथ बात कर, जब बात करता तब यही धमकी देती, या तो पैसे दे दे या तेरे को बर्बाद कर दूंगी मैं। हाँ, यही धमकी देती, या तो मकान के पेपर मेरे नाम के पर कर दे, या मेरे को पैसे दे दे, नहीं तो मैं तेरे को बर्बाद कर दूं। यही बात होती थी इनकी।
तो आप लोगों ने कोई केस, आप लोगों ने उल्टा केस नहीं डाला कि रेप के गलत चार्जेस लगाए गए हैं, आप गए इंसाफ मांगने?
मैडम ये सबसे ज़्यादा रेप केस में लेडीज़ की सुनवाई होती है। इन्होंने पुलिस वालों ने हमें साफ बोल दिया था कि ज़्यादातर हम उसकी सुनवाई कर पाएंगे। इस चक्कर में उनका हार्ट के मरीज़ थे वो, तब भी वो जेल गए, उन्होंने हिम्मत नहीं हारी बिल्कुल भी। इसके चक्कर में सात दिन के लिए आए थे वो, हैं, जैसे ये सब कांड हुआ पता नहीं क्या उसने बोला क्या नहीं बोला कि हमें बिना बताए नीचे जाके उन्होंने एक कदम उठा लिया और तब से हमें पता हम कैसे जी रहे हैं उनके बिना। और जब केस हुआ तो उन्होंने जिस दिन उसने केस करा मेरे फ़ोन पे इतनी मिस कॉल्स करी इन्होंने, इतनी इतनी मिस कॉल्स करी इसने ब्लैकमेलिंग के लिए, पैसों के लिए इतने मिस।
तो आपसे कोई बात हुई थी?
मेरे से कोई बात नहीं हुई थी क्योंकि अब हमारा इसका कोई रिश्ता नहीं था। वैसे इन्हें ब्लैकमेलिंग के लिए कॉल करा था और मेरे पास सारे सबूत है, इतनी मिस कॉल्स हैं उसकी। हाँ जी।
केस कौन सी तारीख को किया था इन्होंने?
केस मैम सत्रह सितंबर को किया था इन्होंने टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को।
अच्छा, कितने दिनों तक वो जेल में रहे?
पापा मेरे कम से कम पच्चीस दिन तक जेल में रहे थे क्योंकि बीच में उनकी काफ़ी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, बहुत मैं कह रहा हूँ एंड में आ गए थे, पर वो भगवान की कृपा थी कि थोड़ा बचाव हो गया। उसके बाद उन्हें जेल जाना पड़ा। जब इनकी लड़की की शादी, मेरी बहन की शादी थी, तब हम उन्हें लेके आए थे। हाँ जी।
तो पुलिस वाले भी आपकी कोई सुनवाई नहीं कर रहे?
पुलिस वाले कोई हमारी सुनवाई नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे। बस उनको ये था कि मेरा हमारे जेल में डाल दे फिर से, क्योंकि उसने प्रेशर दे रखा था कि इसको जेल। जिस दिन हमारे पापा आए इसने थाने में जाके इतना रोई जज के सामने, इतना रोई कि उसको बेल किसने दी, क्यों दी, कैसे दी। ये नहीं चाहती थी कि हमारा घर बसे, मेरी लड़की का, मेरी बहन का घर बसे। वो ये नहीं चाहती थी कि हमारे घर में एक खुशियाँ आए। अब उसने ये सब कर लिया। अब वो दो दिन से गायब है, दो दिन से अपनी बेटियों को लेके घर पे बिल्कुल भी नहीं आई है। वो भाग गई है, वो साफ भाग गई है।
वो भाग गई हैं?
मुंह पे बोल रहे हैं हम, किसी से डरने वाले।
हाँ जी।
तो ये पूरा का पूरा मामला आपने देखा, लालच के चक्कर में जो उस औरत ने है प्रेशर डाला इनके पिता पर, प्रेमा सिंह पर बहुत प्रेशर डाला और अंत में जो है उन्हें तेज़ाब पीना पड़ा। अच्छा, उन्होंने चार तारीख को तेज़ाब लेकर आए थे।
वो एक हफ्ते पहले लेके आए थे अनंतपुर चार नंबर गली से, और हमें नहीं पता कब लाए, कैसे लाए, क्यों लाए, ये हमें नहीं पता था।
हाँ। तो जब जब उन्होंने तेज़ाब पिया उसके बाद वहां पर कौन-कौन पहुंचे मौके पर?
मौके पर सबसे पहले मैं गई थी,
मौके पर तो वैसे सुबह मॉर्निंग का टाइम था, हम सो रहे थे अपना, तो गली मोहल्ले से काफ़ी शोर आया कि अंकल जी ने ऐसा काम कर लिया है।
उनके घर की बेल बजाई उनके।
मेरे घर की बेल बजाई सब लोगों ने, पहले मेरे घर की बेल बजाई थी। तो बोल रहे कि प्रेमा ने तेजाब पी लिया, प्रेमा, तब सबसे पहले मैं ही नीचे गई थी। मैंने उनको जाके काफ़ी डांटा, बोली उनके साथ कि तूने ये कदम क्यों उठाया। फिर उनके भैया भी आए हैं, फिर हम उनको गाड़ी पुलिस की कॉल किया, पुलिस की गाड़ी आई है, फिर उसमें डाल के हम हॉस्पिटल ले गए उसको, तो वहीं उनकी हॉस्पिटल में ही डेथ हो गई।
जब उन्होंने तेज़ाब पिया था तब उन्हें होश था?
होश था, जब मैं गई थी उनके पास तब उनको होश था, बात कर रहे थे, मेरे साथ बात करी। मैंने पूछा क्यों पिया, कहते मैं इतना ज़्यादा मजबूर हो गया, मेरे को धमकियां दे रही है कि मैं तेरी लड़की का घर तोड़ दूंगी, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी, तो मैं क्या करूं, मैं, मैं मजबूर होके तेजाब पी रहा हूँ।
जब उनकी रिपोर्ट बन रही थी, जब पापा ख़त्म हुए तो उन्होंने डॉक्टरों ने साफ साफ लिखा है कि तब कांस्टेबल ड्यूटी पे नहीं था, वो कहीं बाहर गया हुआ था। पुलिस वालों की इतनी लापरवाही थी, अब बंदे को कुछ हो जाता, वहाँ पे एक पुलिस वाला दे रखा था हमें पापा की उसके लिए, पर जब उनकी मृत्यु हुई तब कोई मतलब पुलिस वाला वहाँ पे ड्यूटी पे नहीं था। उन्होंने साफ साफ डॉक्टरों ने लिखा है।
आपके पिता की मानसिक हालत भी ठीक नहीं थी, फिर भी वो जेल में ही थे।
जेल में थे वो। हाँ जी, जेल मानसिक मतलब डिप्रेशन में काफ़ी टेंशन्स के करके उन पर तब भी जेल जाना पड़ा उनको, और उसके बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद भी उन्होंने हमारी कोई सुनवाई नहीं करी, उनको ज़बरदस्ती जेल में डाल दिया गया।
तो अब जो है आपके पिता ने अंजू की वजह से तेज़ाब पी लिया, तो इस पर आपने कोई केस डाला?
अभी तो हमने कोई केस नहीं करा है एक्चुअली, क्योंकि अभी हम खुद ही बहुत परेशान हैं, तो हम हो सके तो हम कोई एक्शन ज़रूर लेंगे, एक्शन इनका करेंगे हम कुछ।
बाकी क्या चाहती हैं आपके, कैसा इंसाफ मिलना चाहिए?
हमें तो अब क्या इंसाफ मिलेगा बेटा, हमारा तो बंदा चले गया ना, हमें इंसाफ अब क्या मिलेगा। या तो उसके जीते जी उससे बात करती, कुछ हमारे से बात करती तो हम कुछ करते। अब हमारे घर का बंदा तो चल गया, वो तो वापसी नहीं आएगा ना, अब इंसाफ क्या होगा। वो इसको कम तो ये बोल रहे कि इसको अरेस्ट करो, पूछो तो सही ना, इससे बात तो करो ना, क्यों नहीं इसको अरेस्ट कर रहे हैं। पुलिस वाले अब कहाँ गए, थाने वाले सब कहाँ चले गए, सब सो गए जाके। है हमारे घर का बंदा मर गया है, अब उससे कोई ढूंढ भी नहीं रहा, पूछताछ भी नहीं कर रहा। हम थाने डेली चक्कर लगा रहे हैं तीन दिन से, कोई हमारी सुनवाई नहीं कर रहे। कहते हैं अब कुछ नहीं होगा, अब कुछ नहीं होगा, हमें तो यही कह के भगा देते वहां से।
सुनवाई नहीं हो रही बिल्कुल भी।
नहीं, बिल्कुल नहीं सुनवाई हो रही। उसने सारे पुलिस वाले पहले ही अपने अंडर कर लिए।
पैसे खिलाती है?
खिलाती है वो, सब कुछ करती है उनके साथ। क्या करूं मैं बताऊंगा वो चैनल पे क्या बताऊंगा आपको, जो जो काम वो पुलिस वालों के साथ भी करती है।
तो पुलिस वाले उसी की सुनेंगे, हमारी तो कोई भी नहीं सुन रहा।
बस हम यही चाहते हैं कि उसको गिरफ्तार करके सख्त कार्रवाई की जाए उसके साथ, हम बस यही चाहते हैं उनसे।
उसको ढूंढो तो सही ना बेटा, एक बार ढूंढ लो उसको, सामने तो लाओ, पूछो तो सही, हमारे सामने बात तो करो ना। हम तो यही चाहते कि उसको ढूंढो और हमारे सामने लाओ, बात तो करे ना उससे कि ऐसा कदम क्या मजबूर करा था उसने कि उसको इतना बड़ा कदम उठाना पड़ा।
तो आखिरी बार आपसे ही जो है बात हुई थी और बाकी उन्होंने कोई सुसाइड नोट वगैरह छोड़ा था?
नहीं बेटा, उन्होंने सुसाइड नोट वगैरह कोई नहीं छोड़ा।
लेकिन वो जो भी उन्होंने कदम उठाया उसके जिम्मेदार वो अंजू मिश्रा खुद।
अंजू अंजू मिश्रा ही है बेटा, अंजू मिश्रा ही है।
अंजू मिश्रा, अंजू मिश्रा ही है, सारी मुसीबत की जड़ वही है। उनके चक्कर में उन्होंने तेज़ाब पिया और कोई रीज़न नहीं है। हाँ जी।
आपकी जिंदगी में खुशियाँ और गम दोनों एक साथ आए,
हाँ जी।
क्या बोलना चाहेंगे आप?
उसने ही बहुत मजबूर किया, सात साल हो गए हमारी मम्मी को गए हुए और उसके बाद अब उसने इतना मजबूर कर दिया मेरी शादी के बाद पापा को कि उनको ये कदम उठाना पड़ा।
तो आप देख रहे हैं कि किस तरीके के जो हालात जो है प्रेमा मिश्रा के ज़िंदगी में आ गए थे कि उन्होंने तेज़ाब पीना जो है, तेज़ाब पीकर खुद को मारना सही समझा, क्योंकि डिप्रेशन एक ऐसी चीज़ होती है जो कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, खासकर जब किसी पिता के बच्चों पर बात आती है तो वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। आपने देखा कि धमकी मिली उनको कि इनकी बेटी का घर जो है वो तोड़ दिया जाएगा, ऐसे में उन्होंने खुद ही जो है अपना दम तोड़ दिया। तो बहुत ही जो आप देख रहे हैं कि अ, जो कानून व्यवस्था है उसका किस तरीके से कुछ महिलाएं जो है वो गलत फ़ायदा उठाती हैं, यही अ, इसी का अंजाम है कि कुछ लोगों को जो है उनका शिकार होकर खुदकुशी तक भी करना पड़ता है। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताएं और देखते रहें Jhalko Delhi.